अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome to my channel. I hope सब ठीक होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बाज़ार स्टाइल soft Poori किस तरह से आप बना सकते हैं। नरम फूली हुई पूड़ी, ऑयल फ्री, बिल्कुल भी ऑयल नहीं हो। बहुत से लोगों का क्या मसला होता है कि पूड़ी तो बनाते हैं लेकिन ऑयल हो जाता है या फिर क्रिस्पी बन जाती है। तो मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से soft Poori बना सकते हैं। तो चलें आज रेसिपी की तरफ चलते हैं एंड बनाना स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, तो यहाँ पर मैंने 2 कप मैदा लिया है, हाफ टी स्पून salt ऐड कर दूँगी and one by four teaspoon baking soda डाल देना है। ज़्यादा नहीं डालना है, just one by four teaspoon डालना है। इससे क्या होता है कि हमारी पूड़ी जो है वो बहुत सॉफ्ट एंड मज़े की बनती है। 2 टेबल स्पून oil ऐड कर दिया। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अच्छा जी, तो यहाँ पर 3 टेबल स्पून नीम गर्म दूध ऐड कर दिया है, मिक्स कर लूँगी। नीम गर्म पानी यूज़ करूँगी। पानी जो है वो हस्बे ज़रूरत हम इस्तेमाल करेंगे कि पानी कितना इस्तेमाल होगा डो बनाते हुए। डो ना ज़्यादा हमने सख्त करनी है ना ही नरम करनी है। अगर हम नरम कर लेंगे तो पूरी के अंदर ऑयल चला जाएगा, जिसकी वजह से वो ऑयली बन जाएगी। एंड अगर थोड़ी सी सख्त कर लेंगे तो उससे क्या होगा, हमारी जो पूरी है वो क्रिस्पी क्रिस्पी बन जाएगी, सॉफ्ट बिल्कुल नहीं बनेगी। इसीलिए कोशिश करनी है कि बिल्कुल दरमियाने डो जो है वो रेडी करें। अभी मज़ीद मैंने 2 टेबल स्पून oil डाल लिया एंड डो जो है वो रेडी कर लिया। बहुत सॉफ्ट एंड मज़े की डो जो है वो रेडी कर ली है। तो 15 से 20 मिनट डो को रेस्ट देने के बाद हम इसकी पूड़ी बनाना स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले एक प्लेट में जो है वो मैं मैदा निकाल लूँगी, देन इसके पेड़े बना लूँगी। अभी जो अगर पेड़े आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से बना सकते हैं, छोटी पूड़ी बनानी है या बड़ी, मैं दरमियाने साइज़ के बना रही हूँ। पेड़े बना के सारे रख लेंगे हम। अच्छा जी, तो अभी हम जो पूड़ी है वो बेलना स्टार्ट कर देंगे। ना ज़्यादा हमने बारीक बेली है और ना ही मोटाई में। अगर आप इस तरह से पूड़ी बनाएंगे, मेरी रेसिपी को फॉलो करते हैं तो आपकी बिल्कुल perfect Poori बनेगी। अच्छा जी, तो अभी तमाम पूड़ी जो हमने बेल के साइड पर रख ली है। ऑयल डालेंगे एक पैन में, उसको अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। ऑयल को फुल गर्म कर लेना है, फ्लेम मीडियम कर देनी है एंड इसमें पूरी जो है वो हम डालते जाएंगे। जैसे ही पूरी डालेंगे तो वो फ़ौरन से फूल जाएगी। तो देखें कितनी मज़े की जो है वो पूरी फूल चुकी है। अभी हम इसकी साइड चेंज करेंगे। 30 सेकंड में एक साइड, 30 सेकंड में दूसरी साइड, 1 मिनट में पूड़ी जो है वो रेडी हो जाती है। ज़्यादा टाइम नहीं लगता क्योंकि ऑयल जो है वो हमने फुल गर्म करके इसमें डाल लिया, ठंडे ऑयल में बिल्कुल नहीं डालें। अगर ठंडे ऑयल में पूरी डाल देंगे तो क्या होगा, उसके अंदर ऑयल चला जाएगा एंड ऑयली पूरी जो है वो रेडी होगी। तो इसीलिए ऑयल को पहले फुल गर्म कर लें, देन इसमें पूड़ी आप डाल लें। तो इसी तरह से सॉफ्ट फूली हुई पूड़ियाँ वो सारी रेडी कर लूँगी मैं।
तो देखा आपने झटपट मज़ेदार पूरी जो है वो रेडी हो चुकी है। आई होप वीडियो आपको पसंद आई होगी एंड बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाली है आपके लिए, क्योंकि ऐसी Secret रेसिपी बहुत कम लोग शेयर करते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आ जाए तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। इस तरह से पूरी ट्राई कीजिएगा। इस तरह से पूरी आप बनाएंगे तो बाज़ार वाली पूरी भूल जाएंगे। अगर आप इस तरह से पूरी ट्राई करें तो मेरे साथ अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करें एंड वीडियो को लाइक कर दें, comment कर दें, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर दें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। खुश रहें, दूसरों को खुश रखें, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। आऊँगी एक नई एंड अमेजिंग रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।